हम देखेंगे 75 जीके के ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, बिल्कुल एग्जाम वाले प्रश्न होंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखिएगा और 75 में से आप लोग कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पाते हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में दोस्तों जरूर बताएं। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है? अगर आपको आंसर पता है दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में फटाफट से बता दीजिए। देखिए सारे सही है, बट यहाँ पे अगर कर्ड की बात करें दोस्तों, यानी कि ऑप्शन डी जो है इसमें मेटा एसिड नहीं होता है। तो कौन सा एसिड होता है दोस्तों? कर्ड में लैक्टिक एसिड होता है, ये आप सभी को पता होना चाहिए। तो पहले का राइट आंसर डी हो जाएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन, तो दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, गोताखोर सांस लेने के लिए पानी के अंदर किस गैस का उपयोग करते हैं? तो एक ऑप्शन ए, आ, सभी ऑप्शन में दोस्तों एक चीज़ तो कॉमन है ओ टू, बट दूसरा कौन सा दोस्तों राइट आंसर होगा? तो देखिए इसमें राइट आंसर हीलियम होगा, यानी कि एच ई। तो option A is the right answer. तो ये आपको याद रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, नेक्स्ट है कि सिनेबार एक अयस्क है दोस्तों। आंसर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तो देखिए बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है, वीडियो को पूरा देखिएगा भाई। आप लोग क्या करते हैं कि स्टार्टिंग की पाँच दस मिनट की वीडियो देखते हैं और फिर छोड़ देते हैं, पूरा देखिए, हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मरकरी, यानी कि H G is the right answer. ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मरकरी। ठीक है, चलिए जी अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों आपका, सुल्तानगढ़ी किसका मकबरा था? तो इस क्वेश्चन का जरा आंसर बताइएगा, सुल्तानगढ़ी किसका मकबरा था? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नसीरुद्दीन ऐबक का, यानी कि right answer is option B, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर दोस्तों दोस्तों नसीरुद्दीन ऐबक नहीं होगा, मोहम्मद होगा, ठीक है ना। तो इंग्लिश वाला सही है, राइट आंसर बी रहेगा वैसे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, किसे क्विक सिल्वर के रूप में जाना जाता है दोस्तों? तो क्विक सिल्वर के रूप में किसे जाना जाता है? तो यहाँ पर भी दोस्तों राइट आंसर आंसर एच जी यानी कि मरकरी हो जाएगा, मरकरी को जाना जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, कैथोड किरणें हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल, तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉन, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, किसान मजदूर प्रजा पार्टी किसके द्वारा बनाई गई? आंसर बताइएगा दोस्तों कमेंट बॉक्स में। ये बनाई गई थी दोस्तों जे बी कृपलानी के द्वारा, यानी कि राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन अपने पद की शपथ नहीं लेता है?
तो मेरे प्यारे दोस्तों, अपने पद की कौन शपथ नहीं लेता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लोकसभा का अध्यक्ष, speaker of Lok Sabha is the right answer. अगर वीडियो पसंद आए ना दोस्तों, लाइक तो आप कर ही देना, अपने दोस्तों को जो तैयारी कर रहे हैं ना आपके साथ में, जो मेहनत कर रहे हैं, उन तक भी जरूर शेयर कर दीजिएगा। नौवां क्वेश्चन है, हैजा किस बैक्टीरिया के कारण होता है? दोस्तों हैजा जो रोग है ये किस बैक्टीरिया के कारण होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इनमें से दोस्तों कोई भी नहीं है। दोस्तों एक विब्रियो कोलेरा नाम का बैक्टीरिया होता है जिसके कारण से दोस्तों हैजा होता है, ये भी पॉइंट आप लोग याद रखिएगा, ठीक है, विब्रियो कोलेरा। चलिए जी अगला क्वेश्चन आता है और नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि एल्युमिनियम का मुख्य अयस्क दोस्तों क्या है? सॉरी यहाँ पे नहीं पूछा गया है, ठीक है, यानी कि एल्युमिनियम का मुख्य अयस्क इनमें से कौन सा नहीं है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कैल्वेराइट, यानी कि राइट आंसर is option है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, भारत में पहला जैव मंडल रिजर्व नीलगिरी जैव मंडल रिजर्व दोस्तों खालिस्तान में अवस्थित आ, में आया है, ये आपको बताना है, अस्तित्व में आया है सॉरी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा भारत में पहला जैव मंडल रिजर्व नीलगिरी जैव मंडल रिजर्व खालिस्तान में अस्तित्व में आया था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 1986 में, यानी कि दोस्तों ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, तो क्षुद्र ग्रह बेल्ट कहाँ स्थित है दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल मंगल और बृहस्पति के बीच, यानी कि right answer is option B, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, क्लेट जग ट्रॉफी का संबंध किससे है दोस्तों? तो ये संबंध है दोस्तों किससे? गोल्फ से, ठीक है, राइट आंसर आपका ऑप्शन ए रहेगा। अगला क्वेश्चन आ जाता है, बृहदारण्यक उपनि-, उपनिषद का संबंध किससे है दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा गार्गी से, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम दोस्तों प्रारंभ हुआ था 2013 में, यानी कि बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन से उपराष्ट्रपति निर्विरोध, अ, निर्वाचित हुए हैं? तो बात आई है दोस्तों उपराष्ट्रपति की, तो यहाँ पर राइट आंसर दोस्तों बिल्कुल ये सभी हो जाएंगे दोस्तों, यानी कि राइट आंसर आपका डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ऑलराइट, अगला क्वेश्चन आता है आपका कि कच्चा तेल किस, अ, चट्टानों में पाया जाता है?
दोस्तों कच्चा तेल पाया जाता है आपका अवसादी यानी कि सेडिमेंट्री चट्टानों में, तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, भजन सोपारी किस वाद्ययंत्र से संबंधित है? दोस्तों भजन सोपारी किस वाद्ययंत्र से संबंधित है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा संतूर से, यानी कि B is the right answer, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, डलहौजी कहाँ स्थित है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका डलहौजी स्थित है दोस्तों, तो राइट आंसर दोस्तों आपका हिमाचल प्रदेश हो जाएगा, यानी कि D is the right answer. Next question है, सिंधी को आठवीं भाषा के रूप में किस संविधान संशोधन से शामिल किया गया था दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है, 21वें संविधान संशोधन के तहत, यानी कि राइट आंसर दोस्तों आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, राज्यसभा की निरर्थताएं किस अनुच्छेद में दी गई है? तो इस क्वेश्चन का मेरे प्यारे दोस्तों जो सही आंसर होगा वह आर्टिकल 102 हो जाएगा, यानी कि third option is the right answer. अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा स्पीकर किसे इस्तीफा देता है? दोस्तों राज्यसभा स्पीकर अपना इस्तीफा किसे देगा? राष्ट्रपति को, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। राज्यसभा का स्पीकर दोस्तों वाइस प्रेसिडेंट होता है, ये आप सभी को पता होना चाहिए। चौबीसवां क्वेश्चन है, राज्यसभा का पहला सत्र कब हुआ था? तो राज्यसभा का पहला सत्र दोस्तों उन्नीस सौ बावन में हुआ था, यानी कि राइट आंसर दोस्तों आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, कोई भी व्यक्ति भारतीय प्रधानमंत्री के रूप में अधिकतम कितने बार सेवारत हो सकता है दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, देखिए कोई भी लिमिट नहीं है, तो राइट आंसर आपका डी रहेगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन आता है कि लोकसभा के पहले डिप्टी स्पीकर कौन थे? मेरे प्यारे दोस्तों लोकसभा के पहले डिप्टी स्पीकर कौन थे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, तो right answer is option A Madabhushi Anant Iyengar, यानी कि right answer is option A हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है कि निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक समय तक लोकसभा अध्यक्ष रहा? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बलराम जाखड़, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, वित्तीय आयोग को कौन नियुक्त करता है? दोस्तों वित्तीय आयोग को नियुक्त किया जाता है किसके द्वारा? बिल्कुल सही आंसर किया है प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति द्वारा। अगला क्वेश्चन आता है, स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया? दोस्तों स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किसने किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका आर के शनमुखम चेट्टी, यानी कि राइट आंसर इज बी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और सबसे अधिक बार दोस्तों बजट किसने पेश किया है वो ऑप्शन इसी में ही है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे उनतीसवें क्वेश्चन का अभी तक का सबसे अधिक बार बजट किसने पेश किया है।
अगला क्वेश्चन आता है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना किसके समय में की गई थी? तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना दोस्तों लॉर्ड डफरिन के समय में की गई थी, यानी कि राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, मोपला विद्रोह किसके दौरान हुआ था? तो मोपला विद्रोह दोस्तों हुआ था लॉर्ड रीडिंग के द्वारा, यानी कि राइट आंसर आपका सी होने वाला है। अगला क्वेश्चन आता है, आज़ाद हिंद फौज की स्थापना किसके समय की गई थी? तो आज़ाद हिंद फौज की दोस्तों स्थापना लॉर्ड लिनलिथगो के समय की गई थी, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन बेम, बेमेल है दोस्तों, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ दोस्तों, बिल्कुल Eagle Nest wild life sanctuary दोस्तों मेघालय में नहीं है, तो कहाँ पर है ये? तो दोस्तों ये है अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है मेरे प्यारे दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है? तो इनमें से दोस्तों कौन सम्मिलित नहीं है? तो इनमें से दोस्तों सम्मिलित कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर दोस्तों पहला भी ठीक है, दूसरा भी ठीक है, तीसरा भी ठीक है, बट हीलियम की खोज दोस्तों हेनी ब्रांड ने नहीं की थी, ये की थी किसने? पियरर जेनसन ने। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ P I E double R E J A N double S E N, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से तीन राजधानी राजधानियां डेन्यूब नदी के किनारे स्थित है, एक नहीं है, वह कौन सी है? तो देखिए यहाँ पर तीन राजधानी ऐसी है दोस्तों जो डेन्यूब नदी के किनारे है, बट एक नहीं है, रोम नहीं है इनमें से, बाकी ये तीनों हैं। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे दोस्तों रोम किस नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार आया है और मैं कई बार करा चुका हूँ। माइक्रोफोन का आविष्कार दोस्तों किसने किया था? तो माइक्रोफोन का आविष्कार किसने किया था, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा एमिल बर्निल ने, यानी कि right answer is option B, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है मेरे प्यारे दोस्तों, भारत में परिवार नियोजन किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? तो भारत में परिवार नियोजन दोस्तों किस वर्ष प्रारंभ किया गया था, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बावन में, यानी कि ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देश में न्यूनतम साक्षरता वाला जिला कौन सा है दोस्तों? जिला यहाँ पे आपसे पूछा जा सकता है, स्टेट मैंने आज ही कवर कराया था, ठीक है। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा दोस्तों न्यूनतम साक्षरता वाला स्टेट कौन सा है, ठीक है, यानी कि लोवेस्ट लिटरेसी रेशो किस राज्य में है और हाईएस्ट किस में है, दोनों कवर कराए थे, कमेंट बॉक्स में बताइएगा दोनों का राइट आंसर दोस्तों। राइट हो जाएगा इसका अलीराजपुर, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। निम्नलिखित में कौन लगातार आठ बार लोकसभा संसद रहा रहे हैं? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा?
दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सुमित्रा महाजन, यानी कि right answer is option C, ये आपको याद रखना है। राष्ट्रीय महिला आयोग कब गठित किया गया था? दोस्तों राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बानवे में, यानी कि राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट है P I L, what is meaning L. P I L में एल का मतलब क्या होता है? तो पी I L की फुल फॉर्म होती है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा लिटिगेशन, यानी कि right answer is option A. अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, किचकेश्वरी मंदिर स्थित है? तो किचकेश्वरी मंदिर दोस्तों कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है उड़ीसा में, यानी कि राइट आंसर आपका सी हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन है, सिक्किम राज्य को किस संविधान संशोधन के बाद राज्य का दर्जा दोस्तों प्राप्त हुआ? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा छत्तीसवें संविधान संशोधन के तहत, यानी कि B is the right answer. Jawaharlal Nehru के निधन के पश्चात किसने प्रधानमंत्री पद ग्रहण किया था दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है गुलजारी लाल नंदा, यानी कि डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा 44 का। 45 है, किसको मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये मैंने आपको कराया था दोस्तों, यशवर्धन कुमार सिन्हा दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, रिपीट हो गया है ये वीडियोस में। अगला क्वेश्चन ये तो छोड़ दीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम का उर्दू अनुवाद किसने किया था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल आरिफ मोहम्मद खान ने, यानी कि राइट आंसर आपका सेकंड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, कन्फ्यूजियावाद किस देश में स्थापित किया गया था? तो ये स्थापित किया गया था दोस्तों चाइना में, यानी कि राइट आंसर आपका बी रहेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान फांसी की सजा दी गई? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा तात्या टोपे को, यानी कि राइट आंसर दोस्तों आपका ऑप्शन ए रहेगा। अगला क्वेश्चन आता है, आ, शारदा सदन की स्थापना किसने की? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल इनमें से दोस्तों अगर मैं बात करूं तो none of these right answer हो जाएगा। रामाबाई इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा, ठीक है, रामाबाई ने की थी। चलिए जी, और कब की थी? 1889 में, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, संविधान के किस अनुच्छेद राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय का परामर्श ले सकता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 143, यानी कि राइट आंसर इज बी, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष की आ, किस आयु से संबंधित होने पर पद पर नहीं बने रहेंगे? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल 70 वर्ष, यानी कि बी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है, अनुच्छेद चालीस तीन सौ चालीस संबंधित है, तो आर्टिकल 340 is related to, तो दोस्तों ये रिलेटेड है पिछड़े वर्ग आयोग से, ठीक है, बैकवर्ड क्लासेस कमीशन से, तो राइट आंसर इज फोर, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, पहला सरस्वती सम्मान किससे आ, मिला था? तो दोस्तों पहला सरस्वती सम्मान जो है वो किसे मिला था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हरीश हरिवंश राय बच्चन को दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, मुरलेन नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? दोस्तों मुरलेन नेशनल पार्क स्थित है मिजोरम में, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका डी, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, भारत में किस सूफी सिलसिले को सर्वाधिक लोकप्रिय मिली, लोकप्रियता मिली? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बिल्कुल चिश्ती को, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, नीलगिरी पर्वत नहीं फैला है, तो Nilgiri mountain is not spread कहाँ तक नहीं फैला है दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल आंध्र प्रदेश तक, यानी कि राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, साहिब ज़ादा अजीत सिंह नगर किस राज्य में है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल ये है आपका पंजाब में। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पंजाब, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, भारत में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान नहीं है? तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ दोस्तों सागर माथा राष्ट्रीय उद्यान ये आपका नहीं है, तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। ये दोस्तों नेपाल में है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, मिखाइल कलाश्निकोव का आविष्कार किसने किया था? तो ये दोस्तों आविष्कार किया गया था किसके द्वारा? बिल्कुल इनमें से कोई नहीं है, यानी कि राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, गोल्डन हाउस किसके द्वारा लिखी लिखित है? दोस्तों गोल्डन हाउस किसके द्वारा लिखित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सलमान रुश्दी, तो राइट आंसर इज डी, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, सैनिक स्कूल गोराखाल स्थापित किया गया था, तो ये स्थापित किया गया था उन्नीस सौ छियासठ में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, कॉस्मोनेस्टिक्स दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दोस्तों आपका 12 अप्रैल को, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के केसर भौगोलिक संकेत यानी कि जीआई टैग पंजीकरण का प्रमाण पत्र मिला है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर को, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में कौन सा देश चेचक से मुक्त घोषित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा मालदीव और श्रीलंका को, यानी कि right answer is option A. अगला क्वेश्चन है, गोल्डन बर्ड विंग क्या है? दोस्तों गोल्डन बर्ड विंग है एक बटरफ्लाई, यानी कि right answer is option C, ये आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन है, रिलायंस ने मुफ्त वीडियो कॉलिंग के साथ कौन सा ऐप जारी किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों जियो मीट हो जाएगा। इस टाइप के करंट अफेयर के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। हाल ही में वार्षिक मछली उत्पादन में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर तमिलनाडु हो जाएगा, यानी कि C is the right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, एनियो मोरिकोन संगीतकार हाल ही में मृत्यु हो गई, वे देश से संबंधित है। तो ये दोस्तों इटली देश से संबंधित है, यानी कि डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हंड्रेड प्रतिशत एलपीजी कनेक्शन वाला राज्य कौन सा बना है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, लोन इन सेकंड सेवा किस बैंक द्वारा जारी की गई है? तो लोन इन सेकंड दोस्तों ये सेवा जारी की गई है येस बैंक द्वारा, यानी कि डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों क्या है ओफेक 16? तो दोस्तों ये है एक सैटेलाइट, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बी, ये आपको याद रखना है। ठीक है जी। अगला क्वेश्चन है, प्रारूप समिति में कितने सदस्य थे? तो प्रारूप समिति में दोस्तों 7 सदस्य थे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका बी।